Hi friends, welcome again on CA Nitin Gupta classes. तो हम लेके आए हैं आपके सामने एक स्ट्रेटजी। भाई मैंने अपने लिए जो फॉलो करी वो स्ट्रेटजी आपके साथ शेयर कर रहा हूं, मे बी आपको बहुत ज्यादा फ्रूटफुल हो, हेल्पफुल हो। तो मैंने तो खुद अपने आप को खुद ही पढ़ाया है, ना टाइम था ना पैसे, आहा तो कोचिंग ले सकें। तो the most important thing is, देखते हैं मैंने क्या स्ट्रेटजी फॉलो करी और वो आपके साथ शेयर करता हूं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, एक चीज और बता देता हूं, बहुत बच्चे पूछते हैं सर सेल्फ स्टडी कैसे करी, क्या स्ट्रेटजी है। देखो स्ट्रेटजी नहीं होती सेल्फ स्टडी, बहुत बड़ा परिश्रम है ये, कोई स्ट्रेटजी नहीं है, कोई ट्रिक नहीं है ये। एक तो ट्रिक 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 और स्ट्रेटजी बस। मेरे भैया अगर बहुत अच्छा बहुत बड़ा सक्सेस चाहिए तो कोई स्ट्रेटजी नहीं है, सिर्फ एक स्ट्रेटजी है, आपको बहुत ज्यादा परिश्रम करना पड़ेगा, हार्ड वर्क करना पड़ेगा, और वो भी स्मार्टली सही डायरेक्शन में, तभी पॉसिबल है, अदरवाइज नहीं। चलो फटाफट से स्ट्रेटजी देखते हैं मैंने क्या फॉलो करी। एक बात ध्यान रखना, मैंने इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाने के लिए पहले आईआईटी बीटेक का मैथ्स किया था खुद। ये मेरा मतलब एक ट्रस्ट वर्दीनेस है, मेरी एक सच्चाई है कि मैंने बच्चों के फ्यूचर के साथ नहीं खेला। पहले मैंने अपना लेवल बहुत ज्यादा रेज किया, तब जाके मैंने इलेवन ट्वेल्थ पढ़ानी स्टार्ट करी। और यही वो रीजन है कि मेरा maths, economics, business studies, stats बहुत साउंड है। इसकी वजह से मेरे सारे सब्जेक्ट्स बहुत साउंड हैं। आपने बहुत सारे सब्जेक्ट्स हमसे ले रखे होंगे या फिर बहुत सारे बच्चे यूट्यूब पे देखते होंगे। चलो जी, तो देखते हैं मैंने खुद के लिए क्या स्ट्रेटजी फॉलो करी थी। तो फटाफट से सारी चीज एक बार, सबसे पहले स्टेप वन, तो स्ट्रेटजी है रैंक वाली, ऑब्वियसली बात है। और रैंक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सिर्फ रैंक नहीं है, रैंक नॉलेज के साथ होगी तो आपका फ्यूचर होगा, तो पैकेजेस होंगे। सिर्फ किसी तरीके से आप जुगाड़ करके अगर रैंक ले आए हो, रट्टे लगा के नंबर ले आए हो, वो यूजलेस हैं, चाहे आपके सौ में से सौ हैं, वो यूजलेस हैं, ठीक है। क्योंकि मार्क्स को जॉब्स पैकेजेस नहीं मिलते, नॉलेज को मिलते हैं, इंटरव्यू क्रैक करने पड़ते हैं। स्टेप वन, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ऑब्वियसली बात है, आपने हमारी वीडियोस में देखा होगा या हमने से क्लासेस ले रखी हैं तो उसमें देखा होगा, लॉजिक अंडरस्टैंडिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। बार बार करने की कोई जरूरत नहीं है, कोई आपको क्रैश कोर्स की भी जरूरत नहीं है, कोई आपको फ्लो चार्ट्स और इन सब की कोई जरूरत नहीं है। लॉजिक बहुत मस्त होने चाहिए। आहा, तो लॉजिक है, अंडरस्टैंडिंग है, बहुत अच्छा समझा है आपने, फटाफट से शॉर्ट नोट्स बना लिए, ठीक है। स्टेप टू, बुक। अब बुक जो हम आपको बुक्स बताते हैं, foundation, inter final, CA, CS, CMA, CFA, CPA, whatever the cases, उसमें हम आपको जो बुक्स बताते हैं वो बुक्स आपको जरूर करनी है। तो आपने हमारी वीडियोस देखी किसी भी तरीके से या किसी की भी वीडियोस देखी, व्हाटएवर द केसेस, और फिर आपको क्या करना है, उस चैप्टर के क्वेश्चंस, क्वेश्चन पढ़ा, आंसर को छुपा दिया, क्वेश्चन पढ़ा, उसका सोल्यूशन खुद किया, और फिर हाथ की हाथ उस बुक से चेक किया कि भैया क्या सही है क्या गलत है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर खुद किया, फिर आंसर चेक किया। अब आप एक चीज छोटी सी नोटिस करो, अगर आप इस तरीके से करते हो तो देखो क्वेश्चन का आप आंसर कर रहे हो फिर आंसर चेक कर रहे हो, एक तरीके से आपका टेस्ट चल रहा है। तो सोचो पूरा कोर्स आप टेस्ट के रूप में कर रहे हो और अपना आंसर खुद चेक कर रहे हो, ऑन द स्पॉट आपको यह भी मिल रहा है कि कहां आप सही हो कहां आप गलत हो। और हमारी तो वीडियोस इस तरीके से बनाई गई हैं कि वो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हो जाती हैं, सेल्फ चीज हो जाती है। और दूसरी चीज हम डाउट सेशन भी देते हैं ना डेली, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो इस तरीके से पढ़ो कि आपको लास्ट में टेस्ट की कोई जरूरत ही नहीं हो कि कोई और टेस्ट लेगा, चेक करके देगा, आहा आहा आहा। चलो जी, लेकिन हाँ वैसे हमारे यहाँ भी टेस्ट सीरीज होती है, लेकिन मैं फिर कहूंगा कि भैया क्यों पैसे वेस्ट करते हो, आप पढ़ने का तरीका इस तरीके से कर लो कि आपको फालतू का पैसा, फालतू का टाइम वेस्टेज करने की जरूरत ही नहीं है। तो क्वेश्चन पढ़ के आंसर रीड नहीं करना है, आंसर चाहे शॉर्ट में लिखो लेकिन लिखो, लिखो उसको और फिर अपना आंसर चेक करो, ऐसे करना है, ठीक है। फिर एक चैप्टर हो गया चैप्टर वन, अब उस चैप्टर वन फिर चैप्टर टू थ्री फोर, आपने इस तरीके से वो पूरी की पूरी बुक सॉल्व कर ली, ठीक है। अब आओ आप, अब आप चार चैप्टर्स एक साथ आपने जो नोट्स बनाए हैं उन नोट्स से रिवाइज करो और फिर उन चार चैप्टर्स का मॉड्यूल सॉल्व कर लो फटाफट से एक ही बार में चारों चैप्टर। फिर अगले चार चैप्टर रिवाइज करो और फिर चार चैप्टर्स का मॉड्यूल सॉल्व कर दो। तो मॉड्यूल जो आपको करना है, जो हम बुक बताते हैं उसके बाद एज रिवीजन करना है, तो पूरे के पूरे सब्जेक्ट की एक बहुत अच्छी फास्ट ट्रैक रिवीजन होगी। इस तरीके से पढ़ना है। आप बुक के साथ चैप्टर वन किया, उसी के साथ मॉड्यूल का चैप्टर वन मत करो, वो यूजलेस हो जाएगा। पचास क्वेश्चन की जगह सत्तर हो जाएंगे और क्या होगा, यूजलेस है वो। मॉड्यूल को रिवीजन के रूप में यूज करो तो मॉड्यूल सॉल्व भी हो रहा है और आपकी रिवीजन भी हो रही है। इसको बोलते हैं इफेक्टिवनेस, इसको बोलते हैं स्मार्ट स्टडी। स्मार्ट स्टडी का मतलब वो नहीं है कि एबीसी एनालिसिस कर लिया, दस में से ये छह चैप्टर कर लो, चार छोड़ दो, ये अधूरापन है। और जो भी अधूरा होता है वो कभी सक्सेस हासिल नहीं कर सकता, ग्रैंड सक्सेस हासिल नहीं कर सकता। मान लो मेरी बात, ये जितने एबीसी एनालिसिस करा रहे हैं ये सब आपका फ्यूचर बर्बाद कर रहे हैं। इसको बोलते हैं स्मार्ट स्टडी, जो मैंने बताया कि बुक के साथ मॉड्यूल मत करो। बुक कर रहे हो, पूरा कोर्स खत्म कर लिया आपने, मतलब पूरा सब्जेक्ट खत्म कर लिया, अब चार चार सब्जेक्ट के नोट्स रिवाइज करो और फिर उन चार चैप्टर्स का मॉड्यूल करो, फिर चार चैप्टर्स रिवाइज करो, फिर चार चैप्टर्स का मॉड्यूल करो।
अब देखो देखो बुक के साथ भी मॉड्यूल हो सकता है और ऐसे भी हो सकता है, लेकिन कौन सी चीज ज्यादा फ्रूटफुल है? टाइम आपको एक तरीके से सेम ही लग रहा है, लेकिन कहां पे आपको बेनिफिट ज्यादा मिल रहा है, कहां पे आपको फायदा ज्यादा हो रहा है, कहां पे आपकी इफेक्टिवनेस आ रही है, वो चीज नोटिस करो। इस चीज को बोलते हैं स्मार्ट स्टडी। सेम टाइम या फिर minimum time maximum output. Smart study का मतलब पता नहीं आजकल लोगों ने क्या कर दिया है, चोरी करने को स्मार्ट बोलते हैं वो लोग, हैं कि हम बहुत स्मार्ट हैं, देखो हमने चोरी करी है, वाह। चलो खैर जैसी जिसकी सोच। तो ये मैंने आपको बताया पढ़ने का तरीका क्या है, हैं? और कोई टेस्ट की जरूरत नहीं है, कोई पैसे देने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन खुद करो सॉल्यूशन, हाथ के हाथ चेक करो। क्वेश्चन खुद करो सॉल्यूशन, हाथ के हाथ चेक करो। देखो हाथ के हाथ टेस्ट चल रहे हैं आपके। अब वन मंथ बिफोर आप क्या करोगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Two plus one plus one plus one rule revision का, the NG rule of revision, two into one का क्यूब। अब ये क्या है भाई, तो एक महीना पहले लेट हम मान के चल रहे हैं आप ऑल एट सब्जेक्ट्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो। अब फाउंडेशन वाले ठीक है चार सब्जेक्ट हैं, लेकिन चार में भी वो छह सब्जेक्ट तो हो ही जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दो दो दिन में रिवाइज करो, दो दो दिन में, और हम गारंटी लेते हैं फाइनल्स तक की, C A, C S, C M A, M B A, whatever the case is, any subject कि आप हमसे करते हो अगर, तो दो दिन में बहुत प्यार से आप पूरा का पूरा सब्जेक्ट रिवाइज कर सकते हो, बहुत प्यार से, इजीली। जिन्होंने हमसे कोर्सेज लिए हैं उनको पता होगा। तो दो दो दिन में रिवाइज करो एक एक सब्जेक्ट बहुत प्यार से। आठ सब्जेक्ट हैं, दो दिन का मतलब सोलह दिन हो गए। अब फिर एक एक दिन में रिवाइज करो, तो आठ सब्जेक्ट हैं, एक एक दिन में रिवाइज करोगे, आठ दिन हो गए, ट्वेंटी फोर हो गया। फिर एक एक दिन में रिवीजन करनी है। अब जब आप एक एक दिन में रिवीजन करोगे तो ये वाली रिवीजन आप रिवर्स करोगे, रिवर्स कैसे? एट्थ पेपर की सबसे पहले, फिर सेवंथ पेपर, फिर सिक्स्थ पेपर, फिर फिफ्थ, फिर फोर्थ, फिर थर्ड, फिर सेकंड और फिर फर्स्ट। क्योंकि प्लस आठ का मतलब होता है thirty two days. Thirty two days मतलब अगले महीने की एक या दो तारीख, क्योंकि तीस का या इकतीस का जो भी महीना है। तो दो तारीख को आपकी जब रिवीजन वो खत्म हो रही है तो इसका मतलब वो आपका उस दिन पेपर है, उसी सब्जेक्ट का पेपर है जो आपने एकदम लास्ट रिवीजन करी है। तो उल्टी रिवीजन करते हैं ये वाली रिवीजन, ध्यान रखो। इसको बोलते हैं smart study. This is smart. ABC analysis is not smart, that is cheating.
अधूरापन। और फिर ये अब आपको एक एक दिन में रिवीजन करने की आदत पड़ चुकी है। अब एग्जाम टाइम, हर एग्जाम में एक दिन की तो छुट्टी है ना, उस एक दिन में फिर दोबारा से आप ये रिवीजन कर सकते हो। इसको बोलते हैं स्मार्ट स्टडी, इसको बोलते हैं कॉन्फिडेंस, इसको बोलते हैं कॉन्सेप्चुअल बिल्डिंग, इसको बोलते हैं कहानी। तो ये है स्मार्टनेस। काम करने का तरीका स्मार्ट होना चाहिए। कोर्स कम कर लो, जो पेपर में आता है सिर्फ वो कर लो। अरे मुकेश अंबानी की टाटा की कंपनी में जाओगे तो क्या बोलोगे, ये चार चैप्टर तो हमने किए ही नहीं थे, हमको आते ही नहीं, और बाकी चैप्टर भी रट रखे हैं वो पता ही नहीं। नहीं मिलेगा एमएनसीज में काम, मान लो मेरी बात। इसीलिए वो लोग रो रहे हैं सारे के सारे कि जॉब नहीं है। जॉब बहुत सारी है, बहुत ज्यादा है, इंटरव्यू क्रैक नहीं हो रहे बच्चों से। इसलिए अपने साथ तो कम से कम चीटिंग मत करो, अपने फ्यूचर के साथ चीटिंग मत करो। छोड़ दो प्लीज ये एबीसी एनालिसिस, छोड़ दो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, पूरा कोर्स करेंगे। अरे मैं गारंटी देता हूं ना, पूरा कोर्स करेंगे, बहुत अच्छा करेंगे, बहुत कम टाइम में करेंगे, गारंटीड। चलो जी, तो इस तरीके से पढ़ना है आपको। तो आपको समझ में आया, बुक के साथ मॉड्यूल नहीं करना, पहले बुक कर लो, फिर चार चार चैप्टर रिवाइज और उसका मॉड्यूल, चार चार चैप्टर रिवाइज और उसका module. That is smart study, that is strategic way of planning and उसके साथ उसकी इंप्लीमेंटेशन। ये है स्मार्ट स्टडी। लेकिन हार्ड वर्क तो करना ही करना है, हाँ उसको स्मार्टली करना है। एक बच्चा बुक के साथ ही मॉड्यूल कर लेता है और एक बच्चा बुक पहले कर रहा है फिर मॉड्यूल को रिवीजन में कर रहा है। दोनों कर सेम ही बुक रहे हैं, सेम नंबर ऑफ क्वेश्चंस कर रहे हैं, लेकिन एक ने उसमें स्मार्टनेस जोड़ दी, उसका आउटपुट ज्यादा अच्छा आएगा, बहुत ज्यादा इफेक्टिव है वो। ये स्मार्टनेस है। और फिर ये two is to one is to one is to one, that is two into one का क्यूब, ये है एनजी रूल। तो मेरे खुद डिराइव्ड रूल है ये। आहा, तो मैंने अप्लाई करे अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में, आप भी अप्लाई करो, देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, आप लोग क्या करते हो, रिवीजन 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 टेस्ट, लेकिन मेरी जान जिसकी स्टेप वन वीक है, जिसने कोर्स समझे नहीं है, रटे हैं, वो नंबर तो ला सकते हैं, लेकिन बड़ी बड़ी एमएनसीज में काम नहीं कर सकते, एक हाई पोस्ट पे नहीं पहुंच सकते। ये भी एक बहुत बड़ा ट्रुथ है, कटु सत्य है ये। चलो जी, तो बेस्ट विशेस टू ऑल। तो फटाफट से लग जाओ जरा, अपना फटाफट से एक टाइम शेड्यूल बना लो, किस हिसाब से आप क्या करने वाले हो और उसके हिसाब से लग जाओ। और किसी भी सब्जेक्ट, किसी भी टॉपिक में कोई भी दिक्कत है तो हमसे बात करो। आहा, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल देन बाय बाय। और एनजी क्लासेस एक लौती ऐसी क्लासेस है जो कॉन्फिडेंटली कहती है कि भैया हम गारंटी देते हैं up to finals, any subject जो भी हम पढ़ा रहे हैं उसमें गारंटी देते हैं। आहा, चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल देन बाय बाय।